नमस्कार मित्रों श्रिराधे मैं अंसुल्त रिपाठी आपका जोतिश्पिद योंबास रास्त्री मित्रों आज हम एक ब्रत के बारे में आप से बात करना चाहते हैं यह ब्रत मुझे बहुत प्री है इसलिए मैं कोशिस करता हूँ कि हर महीने इसकी बीडियो जरूर बनाओं और इसकी सूचना पंचांग के माध्यम से एकदम विश्वशनी आधार लेकर आपके सामने प्रस्तुत हों तो आप ज्यादा sticker के बारे में हम आपसे बात करना चाहते हैं अंग्रेजी महीने के अनुशार या फर्रवरी मह में पढ़ने वाली एकदम है और और माघ सुक्लपक्ष की एकदसी की अगर बात की जाये तो मंगलवार दिन होगा, एकदसी की तिथी होगी, अंग्रेजी डेट के अनुशारु 23 फरवरी, 23 फरवरी 2021, इस दिन मंगलवार होगा, और यह जया एकदसी के नाम से जानी जाती है, इस एकदसी को बहुत ही डेटेल जानकारी दी और कहा, जो भी जातक इस ब्रत को रहता है, उसकी अकालम रित्तिव नहीं होती है, उसके जीवन में दुरभाग नहीं आता है, वो कभी भी प्रेत योन में जन्म नहीं लेता है, हमारे अहां ब्रतों को इस पसलाइज करने का जो तरीका है, वो एक सू का अंदाज होता है, उसमें धेर सारी सिक्षाएं छिपी होती हैं, इन ही सिक्षाओं की जानकारी देने के लिए कहानियां सुनाई जाती हैं, भगवान स्री कृष्ण ने अरजुन से धेर सारी बात इस विश्य में की है, ऐसा भी लिखा आपको मिलेगा, कुछ जगा इस एकादसी को पंचां के माध्यम से हम लोग देखते हैं, आद्रा नचत्र है, सुरियोदय स्काल में, और जो सुबा आठ बच के चगवालिस मिनेट तक है, आईश्मान योग है, तेईस तारिक और चंद्रमा जो है, उस समय मिथुन रासी में होंगे, सुरियोदय के समय, और जया एकादसी ब्रत, जिसे भावमी एकादसी भी कहा जाएगा, क्योंकि एकादसी की तिथी मंगलवार को पढ़ रही है, अतहर इस दिन जो लोग ब्रत रखेंगे, उनको मंगलवार के ब्रत का भी लाभ मिलेगा, मंगलवार ब्रत अर्थात हनुमान जी, भगवान वि मंगल अच्छा नहीं है, जिनको गाड़ी, घर या कर्ज से दिक्कत हो, वो लोग भी यह एकादसी ब्रत रखें, उनके लिए बहुत स्रेष्ट होगा, माग का महिना अमने पहले भी बताया, कि यह बड़ा सुभ महिना होता है, इस महीने में आप जब नदी में अशनान करत हैं, खास तोर से गंगा नदी, वो भी प्रियाग में, तो आपको बहुत ही ज़्यादा पून की प्राप्ती होती है, यह एकादसी इन अर्थों में भी बड़ा महत्त रखती हैं अपने आप में, और फिर से आपको एक बार हम पूरा पंचांग बता देते हैं, मांग शुक हैं और यहां पर बहुत बड़ा प्रशन रहता है कि क्या जया एकादसी सब के लिए है, जी बिलकुल यह सब के लिए है, अस्मार्ता नाम वाली जो समस्क्या रहती है कि दो दिन एकादसी है, वो दिक्कत अपकी बार नहीं है, और अगले दिन बुद्धवार को पारण कर सकते हैं किसी एक अनास से जो या किसी चीज से आप एक बार खा के आप पारण कर सकते हैं वो भी विद्विधान से भगवान की पूजा करने के बाद एक अदसी के जितने विब्रत होते हैं विश्णु जी के किसी ने किसी रूप की पूजा होती है इस दिन भगवा जोग्यान का चिंतन करना, बहगवान की कहानी सुनना, भगवान के बारे में बात्चीत करना यह स्रेष्ट होता है। ऐसे तो नमक का निशेध नहीं होता है, लेकिन अगर आप नमक न कहाएं, तो स्रेष्ट होगा। एकादसी ब्रत की कहानी के सम्मन्द में भी हम वीडियो बनाएंगे, क्योंकि हमसे कई दर्शकों ने फोन करके अस्पेसली कहा, कि कहानी की वीडियो जरूर बनाया करिये, कम ही लोग देखते हैं, लेकिन कुछ लोग जरूर देखते हैं, और कहानी सुनी जाए या बिसेस है, क्योंकि कहानी सुनने का अपना एक महत्म है, तो इसी के साथ दोस्तों हम अपनी वीडियो को विराम देते हैं, धन्यबाद, शिररादे.